नमस्कार प्यारे मित्रों आप सभी का हमारे चैनल from the eyes of Rajesh Kohli में आपका अभिनंदन और स्वागत है आज हम प्राचीन भार्तिय इतिहास अर्थात अनेसियंट इंडिया पर बात चीत कर रहे हैं और आज का हमारा विशह है राजपुतों की उत्पत्त हर्षवर्दन की व्रित्यु के पश्चात से लेकर 12 सतापदी इसवी टक का काल उत्तर भारत की इतिहास में सामिलेतर राजपुत काल के नाम से जाना जाता है साथवी सदी के मद्य तक उत्तर भारत वर्धन साम राजपुत संगठित राजपुत था हर्षवर्दन ने लगबख संपुण उत्तर भारत को विजित करके एक संगठित राजपुत की इस्थापना की में 647 में हर्ष के योग्ये उत्त्रा दीकारियों के अभाहूं में संपुण भारत छोटे-चोटे राजपुत हो गया है कि 12 सताब्दी तक भारत चोटे चोटे राजपुत करके में कि इसी समय पास्चिम भारत में अनेक चोटे-चोटे राजपुत कि एक dunstar 1750 से लेकर 1200 इसी के बीज का समय भारतिय इतिहास में अनेक राजवन्सों के उत्थान और पतन का काल रहा है। इन राजवन्सों में गुजर प्रतिहार, चौहान, पर्मार, चालुक्य, चंदेल, गहडवाग, गुहिल, तौमर, आदी, अचांस, राजपुत्वन्स माने जाते हैं। इस वर्ग की उत्पत्ति का प्रष्ट विद्वानों के बीच अत्यन्त विवाद का विशहरा है। मुख्यते इस संब्ध में दो मत दिये जाते हैं। राजपुत्व की उत्पत्ति संबंदी एतिहासी साक्ष पर विचार करते संब्ध कुछ बूलू लक्षों को ध्यान में रखना आवशक है। इनके उध्यक के संबंद में इतिहास कारों विद्वानों ने आनेक सिद्धान्त प्रत्ति की पादिक किया हैं। उनमें से प्रमुक्षिद्धान्त दो हैं। पहला विदेशी उत्पत्ति का सिद्धान्त और दूसरा है भारतिय उत्पति का सिद्धान्त। प्राचीन भारतिय साइट्यमें राजपुत सब्द का उलेक कभी नहीं हुआ। इस से इस बात का पता चलता है कि राजपुतों का उद्धै प्राचीन भारत में नहीं प्रारम हुआ बल्कि बाद में हुआ। कुछ इद्धासकानों का विश्वास है कि राजपुत कुछ विदेशी जातियों जैसे शक, कुशान, होन, आदी की संतान हो। इस सिद्धान के प्रतिपादक करनल जैस्टोड हैं, जिनोंने अपने पुस्तक में इसका प्रतिपादन किया है। इनके अनुसार राजपुत विदेशी सीथेन जाति की संतान थे। इस मत का आधार सीठें तता राजपूत जातियों की कुछ सामाजिक तता धार्मिक प्रथाओं में समानता होना है। करनल टोड ने राजपूतों को शक कुशाण तता हून आदी विदेशी शाष्कों के वंसरजों से संबंदित्वाना है। कुर्णलर तोड का अकृत है कि अंध्य यंज्व scientific टता शश्त्र पूज्ञओं की सामजिक स्तेथे आदी में विदेशियों तथा राजपूतों में समानता के पर्यापट अत्रत मजूद थे सीथियन तथा राजपुत जातियों की कुछ सामाजिक तथा धार्मिक पुथाओं में कर्णल तोड के अनुसार निम्न समानता हैं रहन सेंदता वेश्भूशा में समानता मान सहार का प्रचलन रथो द्वारा युद करना या युद में रथों का प्रियोग यग्यों का प्रचलन और अगनी पूजा का प्रचलन इसी मत्त का प्रतिपादन वीलियम पुरुक ने भी किया है उन्होंने ये प्रतिपादन किया कि ततकाहिन समाज में कई विदेशी जातिया निवास करती थी ब्रहामनों का बोध्र आदी नास्तिक संप्रदायों से वेश्था अर्ट उन्होंने कुछ विदेशी जातियों को सुद्धी संस्कार द्वारा पवित्र करके भारतिय बन्वेवस्था में स्थान प्रदान किया इसी को राजपुद कहा जाने लगा वीलियम क्रुक तथा विंसर्ट स्मित के अनुसार भी राजपुद वंसुं की उत्पत्ति गूण आदी विदेशी जातियों से संबंदित है विशेश रूप से गुजर लोग वुणों के समय में भारत आये थे और इनमें से कुछ परिवार राजपुद क्षत्रिय के रूप में भारतिय समाज में समाहित हो गए के कालंतर में उन्होंने प्राचीन भारतिय परंपरा के चंद्र वंसी तता सूर्य वंसी क्षत्रियों से अपना संबंद स्थापित किया। है कुछ का मत्त तोड़ तता स्मित से मिलता जूता है। स्मित की मानिता भी है कि निचले सामाजिक दर्जे के कुषत्रिये राजबुद शाष्कों के रूप में स्तापित हो गए स्मित के अनुसार उत्तर पस्चिम की राजबुद जातियों प्रतिहार चौहान परमार चालू के आधिकी उत्पत्ति शकों तता हूणों से हुई थी इसी प्रकार गहडवाल, चंदेल, रास्टकूट, आधिमध्य द्रता, दक्षनक्षेत्र की जातियां, गोणबर जैसी आधिम जातियों की संतान थी स्मित की धारणा है कि शक, कुषान, आधि विधिसी जातियों ने हिंदु धर्म ग्रण कर लिया व्यकालानतर में भारतिय समाद में फूनताय मिल गई, उन्हों ने यहां की संस्कृति को उनके दर्वारी चार्णों के बहुत बढ़ा चला करेंव इनकी तुलना रामयन और महबारत के वीरों से जी बंडार करने भी विदेशी मत का समर्थन किया है। उनके अनुसार अगनी कुल के चार रातपूत वन्स प्रतिहार परार चालू किये चोहान सोलंग की वजर नामक विदेशी जाती से उपन हुए थे। पुराणों में हैयाई नामक रातपूत जाती का उलेक शक यवन आभी विदेशी जाती के साथ किया गया है। इससे भी रातपूतों का विदेशी होना सिद्ध होता है। बारतिय इतिहासकार में ईश्वरी प्रसावत तता डियार बंडार कर यह मांते हैं कि बारतिय समाज में विदेशी गूल के लोगों के संबलित होने से राजपूतों की उत्पत्ती हुई है। बंडार करने एक सिक्के पर अंकित स्री वासुदेव बहमन के आधार पर तता अन्य अनेक तर्कों के साथ चौहानों अत्वा चाहमानों को खजर नामत विदेशी जाती के प्रोहित वर्का माना है। इन इतिहास को अनका विरोज डॉक्टर घोरी शंकर हीराचंदोजा ने राजपूतों को प्राचलिक शत्रियों का वंसच प्रमानित करने का लियास किया है। तोड के तर्क का खंडल करते हुए इस प्रकार के रिती वाद विदेशियों में भी प्रसिल्त होना बताया है। और ये विदेशी शाशक वर्ग ने क्षत्रियों से ग्रहन किया होना बताते हैं। ओजा का मत है कि राजपोत अपनी जाती का विशिष्ट ताओं तदा सारे रेक शनचनाओं में भी प्राचिन क्षत्रियों की संतान पतीप होते हैं। ये था विदेशी उत्पत्ति का शिद्धान्त।